हेलो शुजेंट केजे नॉलेज हब के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है तो आज हम लोग फेक्ट्स के भाग साथ में पार्ट सेविन में एक नए प्रस्न के ऊपर चर्चा करते हैं हमारा आज का प्रस्न है फेक्ट्स साथ का कि पिट्रॉल में लगी आग जल से नहीं बुश्ती है क्यों ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पिट्रॉल जल से हलका होता है जल से हलका होने के कारण जब पिट्रॉल में आग लगती है और उसके ऊपर पानी डाला जाता है यानि जल डाला जाता है तो पिट्रॉल हलका होने के कारण जल के ऊपर तैरने लगता है तथा जल नीचे बैड़ जाता है जिसके कारण पेट्रॉल में लगी आग जल से नहीं बुच पाती है तो हमारा उत्तर होगा क्योंकि पेट्रॉल पानी से हलका होता है हम जब पेट्रॉल में लगी आग को भुजाने के लिए जल डालते हैं यानि पानी डालते हैं तब पेट्रॉल हलका होने के कारण पानी की सता यानि जल की सता पर तारने लगता है तदा जल नीचे बैठ जाता है यही कारण है की पेट्रॉल में लगी आग पानी से नहीं बुजती है तो बुजेगी कैसे तो पेट्रॉल में लगी आग को बुजाने के लिए पेट्रॉल पंपर देखते होंगे बाल्टी में बालू भड़ा रखा जाता है बालू का प्रियोग किया जाता है मिट्टी का प्रियोग किया जाता है रेत का प्रियोग किया जाता है और इस प्रकार पेट्रॉल में लगी आग को बुझाया जाता है प्रस्टुडेंट हाज़ने फैक्ट्स पार्ट 7 में एक नए प्रस्ट पेट्रॉल में लगी आग पानी से नहीं बुस्तिक्यों के बारे में चर्चा की अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे ल अगले वीडियो का इंतजार करें तब तक के लिए हम आपसे विदा लेते हैं धन्यवाद